चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें आने वाले वीडियोस के लिए। और इस पर आपको पूरा इंग्लिश मीडियम का कोर्स मिल जाएगा फुल एच डी में।
आज हम वन पॉइंट वन का पहला क्वेश्चन का पहला और दूसरा दोनों कराएंगे। मैंने ये पहले भी करवाया था, लेकिन किसी ने कहा भी आपने property यूज़ नहीं की, तो हम इसमें property भी यूज़ करेंगे, कंप्लीटली आपको बताएंगे। तो पहले हम ये वाला लेते हैं, पहले का पहला, इसमें property आपको यूज़ करनी है। तो सिंपल है, पहले आपको क्वेश्चनों को अलग अलग पार्ट में डिवाइड करना है। देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई है इन दोनों के बीच में यहाँ पर, तो जब तक ये मल्टीप्लाई नहीं होते तब तक इनको ऐड लेस नहीं कर सकते। सेम ये की चीज़ आपके इसमें भी है, इसमें भी बीच में क्या दे रखा है आपके मल्टीप्लाई दे रखा है। बस ये वाला आपके मल्टीप्लाई नहीं, ये सिंगल नंबर हो गया। तो आप चाहो तो इन दोनों को यहाँ पर पास में रख सकते हो। तो हम क्या करेंगे, इसको इसके पास में लेकर आएंगे यहाँ पर। तो वापस लिखो यहाँ पर माइनस का two upon three multiply by three by five, ये तो आपके पहले से ही था। अब इसको हम आगे लेके आएंगे क्योंकि ये जो यहाँ पर नंबर है ना सेम इसमें भी दिख रहा है, तो इसको आगे लेके आएंगे। और आगे आप चाहो तो यहाँ पर प्लस लगा सकते हो, और यहाँ हो जाएगा माइनस का three by five into one by six, कैसे हो गया। और लास्ट में बचा है आपके फाइव बाई टू। ये तो आपके समझ में आ गया होगा। इसको मैंने यहाँ पर लिखा है, इसको हम यहाँ आगे लेके आ गए, पीछे बचा ये वाला हमने पीछे लिख दिया। अगर आप ब्रैकेट बनाते हो तो अंदर प्लस लगा सकते हो, ये ध्यान रखना है। अब आपको property यूज़ करनी है, तो property के बारे में बताते हैं आपको। तो ये रहा बुक, इसमें देखो आपके comutative property है आपके, तो क्रम विनिमयता हिंदी में कहते हैं क्रम विनिमयता, और इंग्लिश में कहते हैं comutative property है ये। तो इसका मतलब यही है, देखो यहाँ पर भी देख लो आप, जीरो आगे था, सेवन पीछे था, फिर आगे आगे, ये प्लस वाली है। अब अगर मल्टीप्लाई बताए प्लस वाली माइनस वाली, फिर यहाँ पर देख ये रहा मल्टीप्लाई वाला, ये देख नंबर को हम आगे पीछे लिख सकते हैं, मतलब माइनस का फोर बाई सेवन पीछे है, इसमें आगे है, तो ऐसे हम आगे पीछे कर सकते हैं नंबरों को। ये है comutative property मल्टीप्लाई वाली। तो हम ऐसा इसमें करेंगे हम। तो आपको क्या करना है, या तो इसको या इसको, इन दोनों में से किसी एक को चेंज करना है। आपको यहाँ पर लगानी है comutative property, जिससे क्या होगा कि इसको मतलब ये हो गया। देखो मैं सिंपल यहाँ पर comutative property का मतलब बताता हूँ आपको। A into B is equal to होता है बी इंटू ए, मतलब इसको ऐसे लिखो या इसको ऐसे लिखो, एक ही बात है। इस property का मतलब यही होता है। तो हम भी क्या करेंगे, इसमें से आगे पीछे कर देंगे नंबरों को। तो ये होता है आपके three by five into minus का टू बाई थ्री, ये आपके बड़ा ब्रैकेट बना सकते हो। प्लस जैसे इसमें थ्री बाई फाइव आगे है, इसमें भी देखो थ्री बाई फाइव आपके ऑलरेडी आगे ही है, plus into one by six plus five by two. तो अब ये आपके इसमें भी थ्री बाई फाइव आगे हो गया, इसमें भी आगे हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको कॉमन ले लेंगे। क्या लेते हैं यहाँ पर हम कॉमन, तो हम ले लेते हैं माइनस का या सिंपल थ्री बाई फाइव भी आप कॉमन ले सकते हो। तो थ्री बाई फाइव कॉमन लेना मतलब भाग देना, इसमें से ये वाला कट जाएगा, बचेगा ये वाला, तो हम लिखेंगे माइनस का टू बाई थ्री, फिर यहाँ पर लिखेंगे हम प्लस। अब देखो यहाँ पर आपके चीज़ ध्यान रखना है कि प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस, तो हमें यहाँ पर माइनस ही लिखना है, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर देखो ये वाला इससे कट गया, पीछे क्या बचा आपके वन बाई सिक्स ऐसे, प्लस क्या हो गया आपके फाइव बाई टू। मतलब जो कॉमन है ना उसको हटा देंगे, दोनों को बाहर ले आएंगे। इसमें भी एक बार माइनस है और इसमें भी एक बार माइनस है, तो इसलिए दोनों ही नंबर बीच वाले क्या रहेंगे, माइनस के रहेंगे। अब लेते हैं हम आगे इसको, तो ये तो आपका थ्री बाई फाइव है। अब यहाँ पर हम लेंगे एल सी एम। अगर एल सी एम लेना नहीं आता है आपको तो सिंपल है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पर लिख दो, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई पहले लिखेंगे जो होता है ट्वेल्व, फिर इस नंबर को इस नंबर से मल्टीप्लाई कर दो जो होता है थ्री, दोनों ही माइनस के ही हैं, प्लस फाइव बाई टू, ये हो गया थ्री बाई फाइव। अब ऊपर देखो दोनों ही माइनस के हैं तो दोनों ही माइनस के ऐड हो जाएंगे, ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा, माइनस के बारह माइनस का तीन, दोनों माइनस के पंद्रह हो जाएगा, twelve plus three equal fifteen by eighteen plus five by two. अब कटता है तो काट सकते हो, जैसे देखो मैं यहाँ पर काट रहा हूँ, फाइव का डिवाइड यहाँ जाएगा आपके थ्री टाइम और थ्री का डिवाइड यहाँ पर जाएगा आपके सिक्स टाइम, और भी करता है थ्री का डिवाइड यहाँ पर जाएगा आपके टू टाइम, ऊपर गया वन टाइम। तो वापस लिखो इसको, तो इतना सब करने के बाद ऊपर वन बचा है, नीचे टू बचा है और माइनस का साइन है, प्लस फाइव बाई टू। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर टू एल सी एम ले लेते हैं, दोनों में नंबर सेम है ना, तो ऊपर वाले नंबर भी सेम आएंगे, माइनस का वन और प्लस का फाइव, ये हो जाएगा प्लस का four by two is equal to हो जाएगा प्लस का टू, और ये आ जाएगा हमारा आंसर। आप देख सकते हो कैसे करना है। तो पहले आपको आगे पीछे करना है नंबरों को, फिर property लगानी है, फिर कॉमन लेना है और फिर आपको आगे आगे सॉल्व करना है। अगर यहाँ पर आपको समझ में नहीं आया है तो वापस से आप यहाँ पर देख लीजिए सेकंड वाला, समझ में आपको आ जाएगा।
यहाँ पर ध्यान लगाना, देखो यहाँ पर आपके इंटू है, इसका मतलब ये पूरा नंबर एक करना पड़ेगा। यहाँ पर भी आपके इंटू है तो ये नंबर भी आपको एक करना पड़ेगा, और यहाँ पर भी इंटू है तो इन दोनों को भी आपको एक करना पड़ेगा। अब कुछ नंबर हमें कॉमन ढूंढने हैं, तो कॉमन ढूंढने ध्यान लगाना, इधर आपके टू बाई फाइव है, इधर भी आपके टू बाई फाइव है, दोनों को पास में लेके आ जाएंगे, तो लाओ पास में। तो ये है आगे वाला आगे रहने दो, माइनस का थ्री बाई सेवन। अब वो आगे लेके आएंगे, ये वाला साइन के साथ लेके आना है, प्लस का साइन, आप चाहो ब्रैकेट बना सकते हो। ये हो गया आपके one by fourteen multiply by two by five, ये एक तो हो गया हमारा, एक हमारा ये हो गया। जब बड़ा ब्रैकेट बनाते हो तो बाहर हमेशा प्लस ही रखा करो। और लास्ट वाला भी आप ऐसे कर सकते हो, माइनस का one by six multiply by three by two. अब हमें सेम comutative property यूज करनी है, तो आगे वाले को चेंज कर सकते हो। तो आप यहाँ लिख सकते हो सेम जो मैंने अभी लिखी थी comutative property, जिसे हम हिंदी में कहते हैं क्रम नियमितता कहते हैं, जिसमें क्रम चेंज होता रहता है, A into B, B into A, मतलब क्रम मतलब होता है रे, मतलब नंबर चेंज होता रहता है, नंबर वन वाला टू पर, टू वाला वन पर चला जाता है। तो इसको ही कर देते हैं क्रम विनिमयता। तो हम ऐसा लिखेंगे, माइनस का three by seven into two by five plus, इसको नहीं करने, इसको ऐसे ही रहने दो, किसी एक को चेंज करना पड़ेगा आप। फिर आपके नहीं भी करें तो भी चलता है, आपको बस property बतानी है कौन सी है। अब यहाँ पर अगर आप चाहो सॉल्व कर सकते हो इसको, आ, इसका डिवाइड यहाँ पर गया आपके टू टाइम, तो उसका मतलब है माइनस का माइनस, वन का वन और टू टू जा कितना हो गया आपके फोर। अब देखो दोनों में आपके टू बाई फाइव है, दोनों में क्या है आपके टू बाई फाइव, इधर भी है और इधर भी पीछे है। आप चाहो तो दोनों को आगे रख सकते हो, चाहो दोनों को पीछे रखो, मर्जी आए जो रख सकते हो। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, ये वाला आ जाएगा आपके कॉमन, टू बाई फाइव हमने कॉमन ले लिया। अब जो बाकी बच गया देखो ये वाला आपके कॉमन आ चुका है, इसको नहीं लिखना है, बाकी दोनों को आपको लिखना है। तो ये आएगा आपके माइनस का थ्री बाई सेवन और इसमें है आपके प्लस का वन बाई फोर्टीन और पीछे दे रखा है plus minus minus one by four. अब यहाँ पर हमें एल सी एम लेना है अंदर वाले नंबरों का, तो लेते हैं एल सी एम।
क्या एल सी एम आता है फोर्टीन, क्योंकि फोर्टीन का डिवाइड दोनों में जाता है। सेवन की टेबल में फोर्टीन कितनी बार आता है, टू टाइम है, तो होता है टू थ्री जा सिक्स, फोर्टीन फोर्टीन कैंसिल, तो यहाँ आएगा वन, माइनस का वन बाई फोर। आगे सॉल्व करेंगे तो ये होता है आपके टू बाई फाइव, ऐसे ब्रैकेट इक्वल लगा सकते हो। अब सिक्स में से अगर वन अगर माइनस करते हैं तो क्या आता है आपके फाइव, ज़्यादा कौन सा बड़ा है आपके माइनस का नंबर बड़ा है, अपॉन में क्या आ जाएगा fourteen minus one by four. अब थोड़ा ध्यान लगाएंगे तो यहाँ पर देखो फाइव से फाइव हो गया कैंसिल वन टाइम में, तो अब मल्टीप्लाई करो कितना होता है, और भी करता है नंबर, ये नंबर इससे जाता है आपके सेवन टाइम, तो हमारा आंसर हो गया है माइनस का वन बाई सेवन माइनस का वन बाई फोर। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल सी एम लेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई करते ट्वेंटी एट, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस का फोर माइनस का सेवन, ये हो जाएगा माइनस का इलेवन बाई ट्वेंटी एट। फिर भी आपको डाउट लगे कि सर जी मुझे फिर भी समझ में नहीं आया, तो मैं और समझा दूंगा बोर्ड पर। कोई भी डाउट है और भी कोई क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको समझ में नहीं आए हैं और मैंने property वगैरह यूज़ नहीं किया है, कैसे आपको समझाना है और अच्छे से समझा सकते हैं, आप कमेंट कर देना। कोई डाउट है अभी भी समझ में नहीं आया है तो वो डाउट और क्लियर कर देंगे आपका। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।
अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे तीनों चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और व्हाट्सएप नंबर पर आपको कोई लिंक चाहिए वीडियो का तो उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपको सारे वीडियो वहां पर शेयर कर सकता हूं। अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।